Hello student, welcome to our YouTube channel. तो हमने जैसे चैप्टर थ्री से बाउंसी और आर्किमिडीज प्रिंसिपल पढ़ा है, उस प्रिंसिपल के आधार पर, उस सिद्धांत के आधार पर जो तैरने का जो नियम था, जिन्होंने आर्किमिडीज ने जिस तरह से प्रतिपादित किया था, तो उसके आधार पर कुछ क्वेश्चंस है जो आप लोगों के लिए लेके आई हूँ मैं। जैसे कुछ क्वेश्चंस है, रीज़न दीजिए, रीज़न बताइए, कारण बताइए कि लकड़ी पानी के ऊपर क्यों तैरती है। ठीक है, लकड़ी पानी के ऊपर क्यों तैरता है या तैरती है, वुड फ्लोट्स इन वाटर। दूसरा है कि आइस फ्लोट्स इन वाटर और आयरन फ्लोट्स इन मरकरी, कारण बताइए। तो जो पहला का आंसर होगा कि पानी के ऊपर लकड़ी क्यों तैरती है, कारण यही है कि wood floats in water because the density of wood is less than that of water. यानी कोई ऑब्जेक्ट कब तैरता है, जब उसकी density, उस वस्तु की density उस पानी से कम हो। वुड फ्लोट्स इन वाटर क्योंकि तैरता है, क्योंकि density वुड का कम होता है, किससे, पानी से। उसके बाद ice floats in water, ice पानी के ऊपर क्यों तैरता है, क्योंकि द density of ice, क्योंकि जो घनत्व है आइस का वो पानी के घनत्व से कम होता है। आयरन मरकरी में तैरता है और पानी में डूब जाता है, वो इसलिए क्योंकि iron floats in mercury because the density of iron, जो आयरन का जो घनत्व है वो मरकरी से कम होता है। ऑब्जेक्ट जब किसी ऑब्जेक्ट का हम लोग जो कंडीशन पढ़, पढ़ते हैं, तैरने का नियम और सिद्धांत जो है कि कब वस्तु डूब जाती है कब वस्तु तैरती है, तो उसमें क्या लिखा हुआ है, और उस सिद्धांत के अनुसार है कि an object floats in liquid, जब कोई ऑब्जेक्ट लिक्विड में तभी तैर सकता है जब उसकी density कम हो उस लिक्विड की density से। ठीक है, कुछ density के आधार पर कुछ numericals आप लोग के लिए लेके आई हूँ मैं यहाँ पर, जो आपकी बुक से रिलेटेड है और इससे आप लोग को और अच्छे से समझने में आसानी होगी इन फ्यूचर में भी और इस चैप्टर में भी। ठीक है, क्वेश्चन है कि the mass of two metre cube of steel is इतना केजी, उस स्टील का मास इतना केजी दे दिया और क्यूब में है तो जाहिर सी बात है कि वॉल्यूम भी दे दिया, यानी कि आयतन दे दिया और मात्रा दे दिया। Calculate the density of steel in SI units. उस, आ, उस स्टील का एसआई यूनिट में, एसआई सिस्टम में घनत्व बताइए। ठीक है, तो हम लोग क्या जानते हैं, एज वी नो, हम लोग जैसा कि जानते हैं कि density क्या होता है, density is equal to होता है मास बाई वॉल्यूम। यार वॉल्यूम कितना है, टू मीटर क्यूब, मास है इतना केजी। ठीक है, तो हम लोग इसको इस फॉर्मूला में पुट करेंगे और वहाँ से इसको हम लोग आंसर निकालेंगे। ठीक है, ये बहुत ईजी था। उसके बाद देखते हैं कि an object of mass fifty K G, fifty gram में है। ठीक है, ये एसआई का यूनिट केजी मीटर क्यूब होता है। ये ध्यान रखना है कि जब हम लोग लिखते जाएंगे तो साथ साथ में यूनिट को भी लिखते जाएंगे, नहीं तो हमें समझ में नहीं आएगा। यदि यूनिट को लिखते जाएंगे तो हमें और आसानी होगी समझने में, इसलिए यहाँ पर यूनिट को पुट किया गया है। ठीक है, उस तरह से यहाँ लिखा है, यहाँ ग्राम में दिया है कि an object of mass fifty gram has volume of two twenty centimetre cube है। ठीक है, यहाँ पर मीटर क्यूब था, ये ध्यान रखना होगा, नहीं तो सारा मार्क्स कट जाएगा और हमें आंसर भी नहीं मिलेगा।
और हमें समझ में भी आना चाहिए ना। कैलकुलेट density, density बताइए यानी उस वस्तु का घनत्व बताइए। तो डी इज इक्वल टू होता है एम बाई वी, density यानी घनत्व होता है मात्रा बाई आयतन। तो मात्रा दे दिया है फिफ्टी ग्राम और हमारा डेंस वॉल्यूम भी दे दिया है ट्वेंटी सेंटीमीटर क्यूब। जब क्यूब में होगा तो क्या होगा, वॉल्यूम दिया है, तो हम लोग उसको डिवाइड करके निकाल लेंगे इतना, ठीक है, इतना डिवाइड करके आ गया। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसी में क्वेश्चन एक और है कि if the density of water is one gram per centimetre cube तो state the whether the object will float और सिंक। यदि पानी का घनत्व वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है तो क्या वो ऑब्जेक्ट जिसका density आपने निकाला तो क्या वो पानी में डूबेगी या तैरेगी, ठीक है। तो हम लोग आंसर क्या लिख सकते हैं कि since the density of object is कितना है two point five gram per centimetre cube है, जो कि is greater than that of that of the density of water, ये वाटर की density से ज़्यादा है तो ऑब्जेक्ट क्या होगा, पानी में डूब जाएगा। Then the object will sink in water, ठीक है, समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि what will the density of solid of mass 500 gram and volume is 350 centimetre cube. ठीक है, यहाँ पर भी दिया हुआ है ग्राम और सेंटीमीटर क्यूब। तो density ऑफ सॉलिड क्या होता है, यहाँ पर देखिए सॉलिड और ये था, वॉल्यूम भी सॉलिड का ही दिया हुआ है। तो density of solid is equal to होता है mass of solid by volume of solid. ठीक है, तो D is equal to M by V, यहाँ पर मास कितना है, मास है 500 ग्राम और वॉल्यूम कितना है 350 सेंटीमीटर क्यूब। आप लोग यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर ग्राम लिखना है ऊपर में और नीचे में भी लिखना है सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, तभी हमें आंसर में इतना ग्राम और क्यूब आना चाहिए। उसके यूनिट्स को भी साथ साथ में लिखना है। ठीक है, उसके बाद आता है नेक्स्ट क्वेश्चन कि the density of gold is 19 gram per centimetre cube, find the volume. Volume निकालिए जिसका मास 95 ग्राम ऑफ गोल्ड हो। तो वही फॉर्मूला हम लोग पुट करेंगे जिसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर density दे दिया है और उसके बाद से हमारा मास भी दे दिया है। ठीक है, मास भी दिया है एम, यहाँ पर एम भी दिया है 95 ग्राम और उस फार्मूला को पुट करके हमें इतना आंसर आ जाएगा। ठीक है, एक और रिलेटिव density से एक और क्वेश्चन मैंने यहाँ पर आप लोग के लिए लेके आई हूँ कि the relative density of silver is 10.8 gram, sorry relative density gram में नहीं कैलकुलेट की जाती है, वो उसका यूनिट नहीं होता है। If the density of water be इतना के जी मीटर क्यूब तो find the density of silver. Water का density दे, दे दिया है और रिलेटिव density भी दे दिया है, तो हमें किसका density, density निकालना है, घनत्व किसका निकालना है, चांदी का निकालना है। तो relative density of substance, relative density उस सब्सटेंस का दे दिया है 10.8 और density ऑफ यानी घनत्व दिया है उस वस्तु का बाई घनत्व ऑफ पानी, यानी पानी का घनत्व। तो उस फॉर्मूला पे पुट करने के बाद हमें मिलेगा, यहाँ पर इसको कैलकुलेट करेंगे तो इतना आंसर मिलेगा, जो कि चांदी का घनत्व है। ठीक है, इससे हम लोगों ने यहाँ पर कुल पाँच क्वेश्चंस किए, पाँच क्वेश्चन न्यूमेरिकल किए हैं, जिससे कि आप लोग को और आसानी होगा समझने में उस घनत्व से और घनत्व से रिलेटेड टर्म्स और कंडीशन को समझने में। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो के लिए मिलते रहिए और ध्यान रखिए और वेट करिए। यदि कुछ प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Okay, thank you, bye bye.